आवला के फायदे की चर्चे तो सभी ने सुने होंगे लेकिन इसके कितने सारे फायदे हैं ये शायद ही सभी लोग जानते होंगे विटामिन सी से भड़पूर आवला आख, बालो और तुचर के लिए फायदे मन्त है ही इसके साथ ही मैं आपको आवला के दस चमत कारिक गुन के बारे में इस वीडियो में बताऊंगी डायविटी इसके मरीजों के लिए आवला बहुत काम की चीज है पेडित व्यक्ति अगर आवले के रस का प्रती दिन शेहद के साथ सेवन करे तो बिमारी से राहत मिल सकती है आवला का पाउडर चीनी के साथ मिला कर खाने या पानी में डाल कर पीने से एसीडिटी से राहत मिलती है इसके अलावा आवले का जूस पीने से पेट की सारी समस्याओं से निजात मिल सकती है पत्री की समस्या में भी आवला कारगार उपाय साबित हो सकता है पत्री की समस्या होने पर 40 दिन तक आवले को सुखा कर उसका पाउडर बना ले और उस पाउडर को प्रते दिन मूली के रस में मिला कर खाएं इस पर योग से कुछ ही दिनों में पत्री की समस्या से निजात मि रक्त में ही वो ग्लोबिन की कमी होने प्रति दिन आवले के रस्थ का सेवन करना का फिलावद प्रद्ध हो सकता है यह शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की निर्मान में सहायक होता है और खून की कमी भी नहीं होने देता बुखार से छुटकाड़ा पाने के लिए आवले के र रसका सेवन या इसके किसी भी रूप में खाने पर यह ठंड़ट प्रदान करता है इच्व की दधा उल्टी होने पर आवले के रसको मिसरी के साथ दीन में दो-तीन बार सेवन करने से काफी रहत मिलती है याद दास्त बढ़ाने में आवला काफी फायद मत होता है इसके लिए सुबह के समय आवला के मुरब्बा गाई के दूद के साथ लेने से लाव होगा इसके अलावा आप प्रते दिन आवले के रसकावा प्रयोग भी कर सकते हैं चेहरे के दाग धब्बे हटाकर उसे खूबसूरत बनाने के लिए आवला आप के लिए उपयोगी हो सकता है इसका पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाने से तुचा साफ चमकदार होती है और जूरियां भी कम हो जाती है बालो को काला घहना और चमकदार बनाने के लिए आवले कपड़ोग होता ही है इसके पौजर से बाल धोने या फिर इसका सेवन करने से बालो की समस्याओ से निजात मिलता है आज के वीडियो में बस इतना है फिर में लेगे नई वीडियो में नई जानकरी के साथ हम आश्र करते हैं कि आवला से संबंधित हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपकी सीवी शेयर पर हमसे कुछ और पूछना चाहते हैं तो मैं आपकी सवालों के जवाब देने में खुशी होगी आप हमें अपने सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं धन्यवाद